What's up guys, I hope you are doing well, I am Veer, Welcome to Study Lover देखिए हम लोगों ने Parliament के सेसन के बारे में डिसकस किया था अब सेसन के चलते हुए कुछ ऐसी प्रकिरिया होती है कई सारे वर्ड आप लोगों ने देखे होंगे जो सुनते तो हैं पर लेकिन कई बार confusion क्रियेट कर देते हैं ये लेक्षर देखने के बाद में कि एडजन motion क्या होती है language क्या यूज क्या यूज क्या जाती है क्या एडजन sign and I होता है quorum क्या होता है, dissolution क्या होता है ये सारे वर्ड आप लोगों के माइंड में जो भी confusion है इससे लेक्षर वो सब हट जाएगा कि किसको एडजन बोलते हैं, किसको एडजन sign and I बोलते हैं तो ये सारे वर्ड कई बार यूज किया जाते हैं तो बने रही है मेरे साथ तो सारे वर्ड का आप लोगों clear meaning अभी समझ में आ जाएगा तो सबसे पहले हम start करते हैं एडजन से तो एडजन मेंट क्या होता है इसको आप लोगों को समझा आएगा अभी जिस तरीके से हम लोग यहाँ पर मैंने आप लोगों को यह picture भी दिखाई थी पहले जब हम lecture ले रहे थे तो यहाँ पर जिस तरीके से यह session हम लोगों ने देखा था इसको बोलते है前ğı pre-lunch session एक है यह वाला session होता है जिसमें QR होता है और ZERO होता है प्रि-lunch session गोलते है91 और02 होता है इसके बाद में यह session होता है यह पोस्ट-lunch session एक है तो लगभग 2 ृट्र静ंटे का तो यह होता है आप लोग यह देखने को मिलते है और देखने को मिलता है अगर लोक सभा की बात की जाये, तो जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं, लास्ट लेक्चरों में हम लोगों ने देखा है कि प्रिज़ाइडिंग ओफिसर होते हैं राजसभा में भी और लोक सभा में माली जे यहाँ पर अभी session चल रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर इसको terminate कर दिया, session को, यहाँ पर session चल रहा है, इसको terminate कर दिया, यहाँ पर कुछ time के लिए, क्या time हो सकता है, time एक घंटा हो सकता है, दो घंटे हो सकता है, वीक हो सकता है, दो वीक हो सकता है, महीने भरका हो सकत है तो यह depend करता है जो preziding offices होता है उसके ऊपर कि कितने लंबे समय तक उसको addeln करना है पर लेकिंद Addeln में दोनों word को देखें आपर जो addern meant रहता है और addern meant signed wise रहता है इनमें दोनों में difference कि और इनमें दोनों में बस यह difference है कि जो addern meant रहता है यहाँ पर यह क्या होता है यह specified time के लिए होता है मतलब time specify कि यह गंटे में मिलेंगे दो गंटे मिलेंगे एक week में मिलेंगे एक महीने में मिलेंगे तो यह time define होता है लेकिन जब यह किया जाता है sign it आई यहाँ पर कोई भी time define नहीं होता है ठीक है तो presiding officials के हाद में power होती है कि जब चाहे session को यहाँ पर बुलाया जा सकता है पर लेकिन कोई भी specific time यहाँ पर नहीं होता है कि session को कब बुलाया जाना है तो यह condition आप लोग को याद रखना है दोनों में बस यह difference है यहाँ पर specific time होता है और यहाँ पर time जो होता है वो specific time नहीं रहता है specified time नहीं रहता है इसको यह बोलके adjourn कर जाता है कि अब जो है जब बुलाया जाएगा speaker के द्वारा session तभी आएगा अब वो speaker खुड decide करेगा कब session को बुलाना है अब यह दोनों term आप लोग ही समझ में आ गई adjourn meant and adjourn meant sign it आई अब इसी से मिलती जुलती term आप लोग को यह देखने को मिलेगी इसको बोलते है prorogation तो यह वाली क्या term होती है इसको समझने के लिए हम एक seat देखेंगे जिसकी base पर आप लोग ही समझ में आए गए यहाँ पर यहाँ पर देखें इन दोनों के बीच में कई बार difference भी पूछ लिया जाता है तो adjourn meant क्या होता है और prorogation क्या होता है आप लोग को दोनों के बीच में difference भी पता होना चाहिए इससे लेटर भी कई बार question पूछ आ जा चुक है पास्ट में तो adjourn meant का मतलब रहता है आप लोगों ने अभी देखा कि जो terminate किया जाता है यहाँ पर sitting को terminate किया जाता है ठीक है कितने लंबे शमय तक terminate किया जाता है यहाँ पर define किया ठीक है तो ऐसा नहीं है कि जो adjourn हो गया वो session को terminate कर देगी budget session terminate कर देगी और फिर one soon session start हो जाएगा नई यह only यहाँ पर work करता है कि जो यह Parliament के अंदर यह session चला है day by day की activity होती है उसको terminate करता है ना कि session of the house को भी terminate कर देता है अब जब इतनी power है तो इसका मतलब कोई authority भी बड़ी होगी जी हाँ बिल्कुल सही बात है authority यहाँ पर president होती है और यहाँ पर presiding officers होता है अगर लोग सभा है तो यहाँ पर speaker होगा या फिर deputy speaker होगा और आज सभा है तो यहाँ पर chairman होगा और deputy chairman होगा ठीक है तो इनके हाथ में यह power होती है जो कि adjournment की power होती है पर लेकिन जो terminate करने की बात आती है प्रोगेशन सेशन का जहाँ वर्ड किया जाता है बात की जाती है वहाँ पर आते है यहाँ पर बिल हो गया या फिर कोई और business होगे है यहाँ पर house का उसको कोई impact नहीं डालेगा जहाँ पर खतम हुआ है वहीं से आगे start कर सकते है उसको आगर resume कर सकते है वहाँ sir तो इससे कोई impact नहीं पड़ेगा और same काम यह करता है प्रोरोगेशन भी कोई इस तरीके से उन पर impact नहीं डालता है पर लेकिन यह क्या करता है जो pending notice पड़ेवे है एक्स्ट्रा जो भी notice पड़ेवे हैं वहाँ पर उनको खतम कर देता है ठीक है थोड़ा impact डालता है जाड़ा impact नहीं डालता है वो notice वो नहीं होगे जो introducing bill बिल इ फड़े खतम कर देता है जब भी उहाँ पर प्रोरोगेशन राया जाता है तो हमारे यहां पर उटबिटेन के यहां पर हम बात कर लेते हैं इंडिोर्य ह्टा अै तो यहां यह दो तरीके से Dissolution होता है क्या होता है सबसे पहले तो आप लोग को यह याद रखना है कि यह Dissolution नाम का word राज सभा के लिए यूज नहीं करेंगे क्यों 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 हमारा राज सभा जो है वो एक permanent house है वहाँ पर one by third जो member होते हैं वो हर दो साल में retire होते हैं और उनका election होता रहता है तो यहां पर यह परकिरिया चलती है cycling में यहां पर काम चलता रहता है तो यह एक permanent house है यह कभी भी dissolve नहीं होता है तो जो Dissolution का जब word यूज करेंगे तो किसके लिए करेंगे हम word use करेंगे लोग सभा के लिए लोग सभा के लिए Dissolution word use करेंगे तो लोग सभा को Dissolve करने का दो तरीका होता है एक तो तरीका यह है कि 5 साल का हमारे आपर time period होता है लोग सभा का election होते है 2014 में अब 2019 में election होंगे तो 2019 में जाके यह डिजॉल हो जाएगी लोग सभा, वो natural desolution हो गया, एक desolution होता है कि प्राइम प्रेजिडेंट के द्वारा अपने आप डिजॉल कर देना बीच मर ही, बीच में ही उसको, ठीक है, या तो majority न होना, ठीक है, पारले उसमें लोग सभा में majority न होना, या फिर औ दो तरीके होते हैं, लोग सभा के desolution करने के, तो यहाँ पर जब desolution होता है, तो जो भी work pending पड़े रहते हैं, वो सारे यहाँ पर खतम हो जाते हैं, बिल विल जो भी यहाँ पर पड़े हुए हैं, वो सब साइड में हो जाते हैं, पर फिर भी कुछ आप लोग को portion यहाँ देखने को मिलेगा, जो साइड में नहीं होता है, ओके, वो क्या होते हैं, वो आप लोग थोड़ा समझ लिजे, माइन में clarity आ जाएगी, देखिए एक साइड में हो गया है यहाँ पर लोग सभा, जिसको हम लोवर हाउस भी बोलते हैं, दूसरी साइड में हाँ पर हो गया ह जाज सभा, जिसको हम अपर हाउस भोलते हैं, तो मान लिजे कोई बिल है, जब इसको डिजोल कर दिया गया लोग सभा को, तो कोई बिल का क्या होगा, अगर कोई बिल पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो अगर कोई बिल ओरिजनेट लोग सभा में हुआ है, और लोग सभा मे पास हो गिए है ठीक है और वो ट्रांसफर कर दिया राजसभा में लोग सबाने पास करके राजसभा में पहुचा दिया उस बिल को तो वो बिल भी टरमिनेट हो जाएगा क्योंकि राजसभा ने अभी कोई कारवाई स्टार्ट ही नहीं की है तो यह दो केस आप लोग को देख जाती है किसी भी बिल को पास करने के लिए अगर जोइंट शिटिंग का प्रोविजन यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलता है तो जैसे ही जोइंट शिटिंग की बात आती है उसी समय पर अगर कोई बिल पास के जाता है जोइंट शिटिंग के द्वारा तो वो डिजोल न तो राजसभा के case में ऐसा क्यों होता है कि बिल पेंडिंग है राजसभा में और लोगसभा में भी send नहीं किया गए पर वो lapse नहीं होता है, क्यों? क्योंकि राजसभा जो है एक permanent house है ठीके ना? लोगसभा की तरह नहीं है, वो dissolve हो जाता है और President के sign के बिना अभी बचा हुआ है तो ये bill भी जो है Lapse नहीं होता है क्यों Lapse क्यों नहीं होता है क्योंकि दोनों जगह से Pass हो चुका है बस President के sign इस पर remaining है इसके अलावा एक इससे अगल अलगी step और इससे next वाला step आप लोग बोल सकते हैं और बिल को क्या होगा वो ये होगा कि अगर बिल पास कर दिया दोनों हाउस से और President को पसंद नहीं और President ने बिल को वापस वेज दिया ठीक है तो वो बिल भी Lapse नहीं होगा क्यों वोगी old lady उसको पास कर चुके है तो Lapse होने का कोई सवाल ही नहीं बनता है तो ये टोटल मिला के आप लोगो 6 condition देखने को मिली पहली condition क्या है कि बिल जो है लोग सवा में पास हो गया है पर लेकिन pending पड़ा हुआ है राज सवा में नहीं बेजा उसको ठीक है ना तो एक तो वो Lapse हो जाएगा इसके अलावा बिल लोग सवा में यह अभी पास भी नहीं होगा है वो Lapse हो जाएगा ठीक है तो दो तो Lapse की condition है और चार बिना Lapse की condition है वो क्या है एक तो जोइंट सिटिंग के दोरा पास किया जाता है वो Lapse नहीं होगा दूसरा राज सवा में पास हो गया है लोग सवा में बेजा गया है वो Lapse नहीं होगा इसके अलावा प्रेजिडेंट के दोरा साइन किये बिना बचा हुआ है कोई भी बिल तो समझने की कोशिस किया गरो कि कौन सा बिल कहा पर लैप्स हो सकते हैं वो भी लैप्स होगा जो कि याद रख सकते हैं, question कई बार पूछा जा चुका है, past में इस से related भी, अब next आता है quorum, इसकी बाद हम लोग पहले भी कई बार कर चुके हैं, तो यहाँ पर अगर quorum की फिर से मैं बात करूँ आप लोगो बताऊं, तो 55 मेंबर हो जाएंगे लोग सबा में, ठीक है न, और 25 मेंबर हो जाएंगे राज सबा में, तो अगर लोग सबा के 55 मेंबर और राज सबा के 25 मेंबर present है, 110, 10% तो तब जाकर यहाँ पर मिटिंग स्टार्ट होगी, देखने को मिलेंगे नहीं तो उसको एक तरीक से time pass ही बोला जाएगा यहाँ पर ठीक है तो इसलिए एक quorum रखा गया कि minimum इतने तो होने चाहिए ही चाहिए अगर business conduct कराना है लोग सबागा या फिर राज सबागा अब next बात की जाती है कि voting कैसे होती है house में तो voting कैसे होती है देखिए जो भी कोई business होता है लोग सबागा जब यहाँ पर रखा जाता है सामने presiding officers के द्वारा तो उससे पूछा जाता है यहाँ पर members से कि आप क्या चाहते है ठीक है तो एक तो word होता है यहाँ पर use के जाता है ay तो इसका मतलब होता है सदा मतलब yes ठीक है और दूसरा होता है दूसरा जो इसका opposite होता है वहाँ पर बोल जाता है no ठीक है न कि accept नहीं कर रहे हैं तो जो भी bill होता है जब रखा जाता है यहाँ पर session में तो उससे पूछा जाता है yes और no के लिए तो फिर उनसे confirm किया जाता है जो member of parliament होता है कि कौन उसको support कर रहा है और कौन उसको oppose कर रहा है और वो बात है हम लोग last lecture में ही समझ चुके हैं पढ़ चुके हैं अच्छेजे कि अगर बात की जाती है यहाँ पर जो presiding officers होता है तो वोट नहीं करता है starting में अगर tie हो जाती है त तो तब वोट करता है ठीक है तो वो भी आप लोग को याद रखनी है तो yes और no के base पर यहाँ पर पूछा जाता है कौन support कर रहा है उसको और कौन oppose कर रहा है sorry उसको bill को जो रखा गया है जो भी parliament में जो लोग सबा में जो भी bill रखा गया है तो उसके बारे में यहाँ पर ब point है language in the parliament तो यह तो विल्कुल आप लोग बोल सकते हैं कि लड़ाई की जड़ या फसाद आप लोग इसको बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो हमारे constitution maker हैं उन्होंने बोला था 1950 में कि अभी हम Hindi और English दोनों यूज कर सकते हैं पर लेकिन जो English है वो 1965 के बाद में continue नहीं करे 1963 का जो act आया बात ये निकल के आई कि ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है कि English को discontinue किया जाए और फिर से इसको continue करा गया और आज तक भी continue चली आ रही है क्यों कि आप अपनी country में खुद देख सकते हैं कुछ ऐसे area हैं जहाँ पर Hindi समझ में ही नहीं आती है आप लोग तक भी हिंदी और इंग्लिस दोनों चली आ रही है खासकर फोकस के जाए इंग्लिस पर तो इंग्लिस चली हुई आ रही है जिसको discontinue करना था तो आज की date में हम इंग्लिस को continue करे हुए है तो ये बात भी आप लोग को clear होनी चाहिए माइंड में तो act याद रखिए गए य इसका मतलब आलसी मिल सकता है आप लोग को इसका मतलब ठंडा इंसान मिल सकता है सुस्त इंसान मिल सकता है इसका मतलब जिसकी कहानी खतम हो चुकी है तो उस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं मतलब कहने का क्या है मतलब यह है कहने का कि नई लोग सभा चुनकर आ जैसे 2014 में election हुए है, अभी नई government चुनके रा चुकी है, पर लेकिन पुरानी government का last session बचा हुआ है, तो जो last session होता है, उसको बोलते है, lamb duck session, जो last session होता है, मतलब कानी खतम हो चुकी है, बस अभी यह जाने ही वाले है, तो उसको lamb duck session बोलते है, जो उस तरीके के member के द्वारा बोलते हैं, जो member उस time पर उस session को कर रहे होते हैं, क्योंकि वो re-elected नहीं हो के आए है, ठीक है, तो जो re-elected नहीं हो के आए है, फिर से उनको lamb ducks बोला जाता है, जिनका ये आखरी session होता है, तो ये वर्ड भी कई बार पूछ ले जाता है, तो इस तरीके से जो भी वर्ड है, एडजन, या एडजन, साइनेड आई, या प्रोरगेशन, डिजोलूशन, या आप लोग कोरम देख सकते हैं, आपर वोटिंग इन दा हाउस बोल सकते हैं, या फिर language का concept, या फिर lamb duck session, तो इन सब के बारे में आप लोग को पता होना चीए, कोई भी confusion नहीं रखना है, और य अच्छा, आप लोग question बताईए, लास्ट वाले lecture में जो मैंने आप लोग उसे, लास्ट वाले lecture में जो पढ़ाया था, leader of opposition के नाम बताईए दोनों के, और leader of house के भी नाम बताईए दोनों के, नीचे comment box में, तो दोनों का answer दीजएगा, देखिए, answer बहुत कम दे रहे हैं आ दूसरों को भी फायदा हो इसका, तो आज के लिए इतना ही, thanks a lot for listening, जै हिंद!